नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel PLC blogger में। आज हम Siemens PLC S twelve hundred PLC के साथ Encoder की वायरिंग कैसे किया जाता है ये सीखने वाले हैं। अगर आप automation या इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो आपने Encoder और PLC के बारे में नाम सुना ही होगा। आज का लेक्चर बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम ये देखने वाले हैं कि इंक्रीमेंटल या फिर Rotary Encoder को PLC के साथ S7-1200 PLC के साथ कैसे कनेक्ट किया जाता है, कैसे इसकी वायरिंग किया जाता है, आज हम इसको देखने वाले हैं। तो सब सबसे पहले एक पॉइंट मैं बता दूं, अगर आप Encoder और PLC के बीच में वायरिंग करने वाले हैं तो आपकी जो PLC होनी चाहिए वो हाई स्पीड PLC होनी चाहिए, मींस ट्रांजिस्टर टाइप PLC होना चाहिए। अब देखिए, अगर मैं इस Encoder की इसके साथ वायरिंग करना चाहता हूं तो ये मेरे Siemens PLC में हाई स्पीड काउंटर इनपुट्स होते हैं। जो मैं इस PLC की बात बताऊं तो इसमें छह इनपुट्स हैं, हाई स्पीड इनपुट हैं। तो मैं इसके साथ इस Encoder की वायरिंग करके आपको दिखाने वाला हूं। तो इसमें देखेंगे जैसे कि मेरे पास इनपुट आई जीरो डॉट जीरो, जिसमें channel A, channel B, channel Z के लिए काम करूंगा। तो आप देखते हैं सबसे पहले वायरिंग करने के लिए कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, वो मैं बता देता हूं कि क्या-क्या वायरिंग करने के दौरान आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगी। सबसे पहले आपके पास जो PLC के साथ वायरिंग करना चाहते हैं वो PLC होना चाहिए, आपके पास Encoder होना चाहिए, एसएमपीएस होना चाहिए और इसके लिए कुछ कनेक्टिंग वायर होना चाहिए जिससे आप इसका यूज करके कनेक्शन कर सकें। अब एसएमपीएस इसलिए चाहिए क्योंकि ये जो मेरा पास Encoder है ये 24 वोल्ट पे ऑपरेट होगा, तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, एसएमपीएस से सप्लाई लेना होगा। तो आइए सबसे पहले मैं थोड़ा सा Encoder के बारे में ओवरव्यू दे दूं कि Encoder क्या चीज होता है। देन आफ्टर मैं इसकी वायरिंग करके आपको दिखाऊंगा कि कैसे इसकी वायरिंग करना है। कि देख पा रहे हैं मेरे पास जो Encoder है Rotary Encoder है ये, और ऑटोनिक्स का Encoder है। यहाँ पर देखेंगे कि मेरे पास लिखा है, ये जो मेरा मॉडल नंबर है, जो स्पेशल इसका मॉडल नंबर होता है, सीरीज नंबर का है, एक हज़ार पल्स का है। मीन्स अगर मैं इसके शाफ्ट को अगर एक चक्कर कंप्लीट करता हूं तो एक हज़ार पल्स जनरेट करेगा। थ्री मीन्स ये थ्री फेज का है, थ्री फेज यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन किया है, ब्लैक, व्हाइट और ऑरेंज कलर, जहां पे मुझे पल्स फाइंड आउट होगा जो इलेक्ट्रिकल पल्स होगा, और यही ये Encoder को रोटेट करने से इन वायरों पे मेरे को सप्लाई मिलने वाली है। तो सबसे पहले मैं आइए इसका कनेक्शन करके सिखाता हूं। अब देखिए, किसी भी Encoder का वायरिंग करना है तो सबसे पहले इसका मैनुअल जरूर पढ़ना होता है। किसी भी डिवाइस की वायरिंग करें तो आपको मैनुअल पढ़ना होता है। इसके साथ एक मुझे मैनुअल मिला है जहां पे इसने बता रखा है कि इसका कनेक्शन कैसे करना है, इसकी वायरिंग कैसे करना है और इसका फेज को कैसे यूज करना है। तो ये मेरे पास एक मैनुअल है, आप इसका यूज कर सकते हैं। अदरवाइज इस, इस Encoder को इस PLC के साथ वायरिंग करने के लिए ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन कर रखा है वो पॉइंट। तो देखेंगे कि मेंशन कर रखा है ब्लैक मेरा आउट ए रहेगा, मीन्स ये जो ब्लैक इसकी वायर है, मैं अगर दिखाऊं इस Encoder की जो ब्लैक वाली वायर है, यहाँ पे फेज ए या फिर चैनल ए का सिग्नल फाइंड आउट होगा। ये सिग्नल मींस जो 1000 पल्स जनरेट करने वाला है ना, वो सिग्नल जो इलेक्ट्रिकल के फॉर्म में मिलेगा इसी वायर पे मिलेगा। अब देखिए मेरे पास एक व्हाइट भी है जो बी फेज को रिप्रेजेंट करेगा, बी फेज का भी यूज करूंगा और इस पे मुझे 1000 इस पे भी पल्स मिलेगा। मैं बी फेज का इसलिए यूज करूंगा कि डायरेक्शन और पोजीशन को आइडेंटिफाई कर पाऊं कि ये Encoder किस डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है और जो जिसके साथ कनेक्ट है उसकी क्या पोजीशन है। इसके अलावा मेरे पास एक ऑरेंज, यहाँ पे देखेंगे, इसके अलावा ऑरेंज है जो जेड फेज को रिप्रेजेंट करेगा। तो जो मेरे जेड फेज को रिप्रेजेंट करेगा इसका यूज मैं रेफरेंस पॉइंट के लिए कर सकता हूं या फिर होमिंग के लिए कर सकता हूं। होमिंग कहने का मतलब कि अगर मैं एक चक्कर कंप्लीट कराता हूं तो एक बार सिग्नल इस पे फाइंड आउट होगा। मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि phase A, phase B, phase Z क्या होता है। अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे प्लेलिस्ट में लिंक मिल जाएगा, पूरे वीडियो को देखिए ताकि आप Encoder में एक्सपर्टीज बन पाए। ओके, इसके अलावा मेरे पास दो वायरें और रिमेनिंग बच रही हैं। टोटल मेरे पास पांच वायरें हैं। इस Encoder में देखेंगे तो टोटल मेरे पास पांच वायरें हैं। अब देखिए बाकी जो बचा हुआ वायर है, ब्राउन वायर है, इसको प्लस से कनेक्ट करना है और इसकी ब्लू वाली वायर मुझे निगेटिव से सप्लाई से, निगेटिव सप्लाई से कनेक्ट करना है। तो मैं इसकी वायरिंग करके आपको दिखाता हूं कि इसकी वायरिंग आप अपने PLC के साथ कैसे करेंगे। सबसे पहले जो इसकी सप्लाई की वायर है ब्राउन और ब्लू वाली, मैं एसएमपीएस से कनेक्ट कर देता हूं सो डेट इस Encoder को सप्लाई मिल पाए। और जैसे ही रोटेट करूंगा इन वायरों पे मुझे डिजिटल सिग्नल मिलने वाला है, मींस 24 वोल्ट मिलने वाला है। तो मैं इसकी वायरिंग कर देता हूं। ये मेरा प्लस का है तो मैं इस, इसके साथ एसएमपीएस के साथ मैं कनेक्ट कर देता हूं सो डेट इसकी सप्लाई मिल पाए, क्योंकि ये ट्रिगर होगा, मींस इसको सप्लाई मिलेगा तभी जाके ये आउटपुट निकाल के मुझे देगा। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसकी वायरिंग कर देता हूँ एसएमपीएस के साथ। देन आफ्टर मैं इसको PLC के साथ भी कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो अभी देखेंगे मैंने एसएमपीएस के साथ इसकी वायरिंग कर दिया है। रिमेनिंग जो वायरें मेरी बची हुई हैं मैं आपको PLC के साथ इसकी वायरिंग करके दिखाऊंगा। तो आप देखिए Siemens PLC में जैसे कि आप जानते हैं कि अगर मुझे Encoder के साथ वर्क करना है तो मेरी PLC हाई स्पीड होनी चाहिए। तो ये मेरी PLC हाई स्पीड है। मैंने आपको स्पेसिफिकेशन ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बताया था, जब मैंने siemens का पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि इसका स्पेसिफिकेशन क्या है। ये मेरी जो PLC है हाई स्पीड PLC है और इसमें छः इनपुट्स हैं। तो मैं सबसे पहले जो इसका फेज ए है, मीन्स चैनल ए है, मैं इसको आई जीरो डॉट जीरो पे कनेक्ट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे इसको आई जीरो डॉट जीरो पे कनेक्ट कर देता हूँ। देन आफ्टर इसका पावर ऑन भी करके देखेंगे। पावर ऑन करेंगे तो आपको कुछ बहुत इंटरेस्टिंग चीज देखने को मिलेगा। तो मैं इसकी कनेक्शन कर देता हूँ। देन आफ्टर मैं इसको पावर ऑन करके दिखाऊंगा आपको कि कैसे ये और इस, इसका बिहेवियर क्या रहेगा, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि हाँ ये प्रॉपर वायरिंग हुआ है या नहीं हुआ है। देखेंगे कि ये मेरा फेज कनेक्ट हो गया है। रिमेनिंग जो व्हाइट वाली वायर है जो चैनल बी को रिप्रेजेंट करेगा, ऑलरेडी यहाँ पे लिखा भी है, अगर आप पढ़ पा रहे होंगे तो देख लेंगे। यहाँ पे मैं इसकी next wire I zero dot one पे कनेक्ट कर देता हूँ।
और इसका जो मेरे पास ऑरेंज कलर है जो जेड फेज को रिप्रेजेंट करेगा। अगर आप इसका कनेक्शन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो नहीं कर सकते। ये जस्ट रेफरेंस पॉइंट है, होमिंग को बताता है। मीन्स अगर जैसे ही Encoder एक चक्कर कंप्लीट कर देगा तो ये एक पल्स देगा। तो मैं हालांकि इसको भी यूज करके दिखा देता हूं कि कैसे आप इसका भी यूज कर सकते हो। इंडस्ट्री में सिर्फ दो ही फेज का यूज किया जाता है, ए फेज और बी फेज। ओके, ए और बी फेज यूज करके ये पता किया जाता है कि मेरा Encoder किस डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है और कितना पल्स जनरेट कर चुका है। और सिंपली इसकी वायरिंग कंप्लीट होने के बाद मैं इसका कवर कर देता हूं सो that आप समझ पाएं। अब देखिए मैंने इसकी वायरिंग कंप्लीट कर दिया है। अब सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इसका पावर ऑन करता हूं। तो पावर ऑन करने के लिए मैं एस एम पी एस में सप्लाई दे दिया। अभी देखेंगे कि PLC मेरी फॉल्ट मोड में है, एक बार रन मोड में आ जाने दीजिए। अभी देखेंगे PLC, अभी देखेंगे कि PLC मेरी रन मोड में आ गई है और यहाँ पे एक सिग्नल आ रहा है आई जीरो डॉट वन पे। मैं अगर थोड़ा सा और जूम करके दिखाऊं आपको, अभी देखेंगे कि जैसे ही मैंने पावर ऑन किया तो यहाँ पे आई जीरो डॉट वन पे एक सिग्नल आ रहा है इस Encoder से। अब मैं इस Encoder को रोटेट करता हूं, रोटेट करूंगा तो देखेंगे कि यहाँ पे आई जीरो डॉट वन पे सिग्नल आने लगा, क्योंकि इसमें तीन फेज है, three phase, phase A, phase B, phase Z. तो देखेंगे कि यहाँ पे फेज ए पे सप्लाई आ रही है और मैं जैसे जैसे इसको रोटेट कर रहा हूँ ये मेरा जो इनपुट है ये ब्लिंक हो रहा है। मैं अगर फास्ट करूंगा ना तो ये कंटिन्यू ऑन ही रहेगा। क्यों? क्योंकि इतनी फास्ट एक रोटेशन में 1000 पल्स ये जनरेट करेगा। 1000 पल्स जनरेट करने का मतलब ये जो इनपुट्स है, इनपुट इंडिकेटर है, 1000 बार ऑन ऑफ होगा। बट ये इतनी फास्ट ऑन ऑफ हो रहा होगा, मैं अगर ज़्यादा ही फास्ट इसको रोटेट करूं तो ये कंटिन्यू ग्लो होते हुए मिलेगा, क्योंकि मैं आहिस्ता आहिस्ता कर रहा हूं इसीलिए ये ऑन ऑफ होते हुए दिख रहा है। जैसे ही एक चक्कर कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे जो आई जीरो डॉट टू पे इसका जो जेड फेज कनेक्ट किया है वहाँ पे मुझे इसका सिग्नल मिलने लगेगा। तो अब देखेंगे कि ये मैंने रोटेट करा हूँ। इस तरीके से आप वेरीफाई कर सकते हैं कि जो आपने Encoder की वायरिंग किया है अपने PLC के साथ प्रॉपर सही से वायरिंग किया है। अब, अब ये Encoder कितना पल्स जनरेट किया, किस डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है, इसको समझने के लिए मुझे अपने PLC की प्रोग्राम में चलना होगा। मैं सॉफ्टवेयर में, प्रोग्राम में, तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि इस Encoder का अगर आपको पल्स देखना है, डायरेक्शन चेक करना है, या फिर इसके लिए कौन सा इंस्ट्रक्शन यूज करेंगे, कैसे हाई स्पीड काउंटर को असाइन करेंगे, तो इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो देखना होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।